कि नमस्कार दोस्तों टेंथ क्लाश की विज्ज्ञान विष्य में आपका स्वागत से ही हम लेशन नमबर की बात करे थे मानो तंत्र कि इससे पहली वाली वीडियो में हमने यहाँ पर मानो रत्व परिशन चर्ण तंत्र के वारे में चर्शा करें ते है आज हमानों कहा है खरेगे वह उत्सरद्दंत्र सर्जा करता है किस प्रकार करता है किस उत्सरजबदार्द निखाने का करते हैं तो उत्सर्दन की परिवासा एनिसकी definition क्या होगी उत्सरदन क्या था प्राणियों के प्रकार कोन कोनसे प्रकार इसके होते हैं मानों उत्सरदन तंथ्र नामांगी चत्र यह उसकी सर्चना का यहां पर वर्णन करने वाले हैं उत्साजन की कारे की वडने की संलस्यनद तरद माद सुधर का रचन दर सांधिल की वर्क की आंप त्रिकि रसन के की वारे बात करते हूं उत्सरजन तंत्र की जान गर्जल चित्र की मादम से उत्सरजन तंत्र का चित्र बनाना सीखेंगे और इसके मलगिया पर मानु वरक का चित्र बनाना सीखेंगे तो यह यहाँ पर उत्सरजन की बारे हम चरजा करने वाले हैं करने इस से पशले हम आप बात करते हैं सिर्जन की पड़ियुआ । कि डेपनेशन क्या होगी तो जिए हम कोई भी यहां पर बात करते हैं उना पधार्त को aug расп करने के बाद जो उक्योंग विए आ जता हैं मिदर और ऑ इसके लिए hypothesis कर से दोब दजना करते हैं तो यहाँ पर हम कह सकते हैं नाइ्ट्रोजनी अप्सिस्ट पदार्तों को सरीर से समय समय बां निकल जाता हैं उठ्जे लिगा सन्जे करता हैं इन अपसिस्ट पदार्थों का सरीर से निसकासन आउसेग हैं सरीर से इन अपसिस्ट पदार्थों को बार निकानने के करिया को उत्सरजन ये एक्सक्रेशन खरते हैं शरीर में बनने वाली नाइट्रोजनी अपसिस्ट के उत्सरजन हेतु एक विश्ष्ष्ट तंत्र होता हैं जिसे उत्सरजन तंत्र कहते हैं यह उत्सरजन तंत्र कहा जाता है आगे मैं यहां पर बात कर रहे हैं नाइट्रोजन अपसिस्टों के आधार पर प्रानियों का वर्गेड़न किस प्रकार से होता है तो इनके सबसे पहले हम बात करें अमोनिया उत्सरजी प्राणी एम्नुटिक्ट जो यहां पर प्राणी है उस्सी के मतर्शा करने वाले हैं Ammonia, Utsarji, Pranay, तो यहाँ पर बताएगा है, दूसरा है यूरिया, Utsarji, पराणी इसमें दे रखा है, कि जो यूरिया का निस्काशन करते है, वो यूरियो टेडिक परानी कर लाते है, इस तन्दारी कुछ समुधरी यूरिया का उस्चन करते है, कि उरिया में परभारी तो यहां पर पर यहां पर जो है ये यूरिया उत्सर्जिपदर्त जिसके न यहां पर फ्रचारगे पर जो हैं हम इसकी चर्चा करने वाले हैं कि इसमें जो हैं यूरिक अमल उत्चर्जी प्राणी यूरिक को टेलिक करते हैं पक्सी सरी सर कीट आधी प्राणी अमोनिया को यूरिक अमल में परिवर्दित करते हैं यूरिक अमल को अतेनत कम जल के साथ गोर्डी काउं या पेस् इन प्राणियों को यूरी को टेलिक प्राणि कहा जाता है यूरी के सिर्गनिस्काशन करने के कानजी कहते हैं यूरी को टेलिक प्राणि कहा जाता है आगे हम यहाँ पर बात कर रहे हैं इसके उस सरजन्थ अंत्र की यहां किन्किन भाग us मिलकर बना उता है काँ पर इस्तत होते हैं इसकी हम चर्जा करते हैं तो इस डाइग्राम थेख रहें इस सबबसे देखे रख जो किटने यूशार है कन दे रहते हैं मुत्र diviga इसमें दे रख दोटब्वाइन होती हैं जो रख से अरोज के सारत की हैं दो फाले शिवाले करेंगी उसकेiqué को एकत्त किया जाता है उसके बाद नियादर फ्रमार भोता हैं तो सबसेंसे हुस्चाशित कर देता हैं इसका का करती है आगे मैं आपर बात कर रहे हैं इसकी जो इसमें तंत्र दे रखा हैं होमन एक्स कुरेटर सिस्टम में मानूपसर दंत्र हैं तो मानूस तंत्र दो व्रकों दो मुत्रवाईनी एक मुत्रा से ता एक मुत्रमार का बना होता है वरको में वल्कोड उमद्यान स्टियों आपर लेखते हैं मैं कोटेक्स को सब्सक्राइब गयुदा नेफ्रों इसमें पाई जाते हैं और म से हमें सको कह सकते हैं जिसके माद शीके करते हैं यहां पर इसके अंदर है और उससे पतार्थकर निश्काश करने में सहिधा करते हैं लात पर बात कर रहें इसके ब्रककानुक्त के प्रमुभाव होते हैं जो कौन कोई से व्रक्त रहें में समिपस्तो नलेका हैने लोग दुरस्त नलेका जिसे भाग होते हैं जो अंत में संग्राहक नलेका में खुलते हैं परते एक संग्राह नलेका पेलिविस में खुलती हैं और पेलिविस मुत्रवाइनी में खुलती हैं तो यह जो नहीं आपर हमने इसके जल्जा कर रहे हैं व्रक्कान ले अफ्रोन की उसके बारे में पर देगखा हैं अब वह यहाँ पर बात करें हैं उत्सरजन तंत्री की कारेकी मुत्तर निर्मान तीन परिक्रियाओं के द्वरा सम्वाधित होता हैं वससमें गुच्य निशैंधन गुलम रूल पिल्टेशन की परिक्रिया की मादम से पुना आउसेशन नहाँ पर होता है डी एपस और पीडेशन के द्वारा वह इस्त्रवन सीक्रेशन की मादम से इक्रिया चलती रहती है तो अब इसमें बात करते हैं व्रक धमनी व्रक में उसे पदार्थ युक्त रखत लेकर काई होती है और यह मुत्र को लाने का कारिय करेगे उसी प्रकार से यहां पर यूरिया युक्त तरहल पदार्थ मुत्र का निमान करते हैं नेफ्रों से मुत्र व्रक की जंग्रनलिका मिला जाता है जहां से मुत्र वानिक दोड़ा मुत्रास में मुत्र इसमें गत्रित किया अब यहांपर बात करती है, इसमे बात करते हैं, आद के रिए संप्रोल करते हैं वह रिल्श membac जाते हैं दो नलीका इसमें होती हैं इसको गोमें संपुट के पाजर पाज़ाते हैं इसलिए पस्त नलीका कहते हैं और इसे दूर पाज़ाते हैं इसमें यह पेंडी के समान से ना पाज़ाते हैं नीचे की और जो इसके अलग दापर यह कारी करते हैं इसे हैं लोग कहा जात होता है और इसमें के मादेम से यह जो दुरस्त नलेका है इसमें जो हैं यहां पर संग्रन नलेका होती है और संग्रन नलेका में मुत्र को संग्रन करता है और बाहर निश्कासित कर दिया जाता है कि वात करें मानु व्रक्य सब्सक्राइब के बात करें तो यहां मतर वाही धमनी अप वाही धमनी आप रहें आफिराओन को बाघ को बनाओं एक तो वरकूट को बागता है जो इसका बाहर होता हैम असे जो मत्रस को का सब्सक्राइब पाइब करता है इश beginning यहाँ पर न लेकाइट कस्मास्ट रुपते है । इसको फिल्ट्रेशन करने कारे करेगी अब वैप giraffe AI लागी तो यह मानू पप्राफर की सरे जना दांत्र सब्तान का यहाँ इसोनत लेकुतेशन होते हैं यह तो चुर्चा करते हैं को निसकस्क्त करने का कारी करते हैं आगे मेला। जो है यां पर टोपिक दे तेरख आ उसकी कख करेंगे याम ने क्तूक आक्सट तोपिक है वह जननतंत्र रिप्रोड़क्ति सिर्ट और हैं इस रिप्रॉडक्ति सिस्टेम निगोझे करते हैं क्योंgeois किसे करते हैं यह ऑनरारंब काल सकते हैं जलनब अंत्रा हैं इस में बता रगा हैन तो यहां पर जो है यह से बात के मालव चंतर का इसमें बता का है कि कैसे जो है ये किरिया करेगा तो जनने के बारे में चर्चा करते बिए अम इसके अलग अलग ? के बारे में समझते हैं जैसे यहाँ पर हैं जनन तंत्र सामाने परेचे जनन सभी जिवों पाई जैने वाले एक मुर्त्वपून तंत्र है जनन तंत्र की साहिता जिवों अपने जाती या वंस को बनाया रखने के लिए अपने ही समान करते हैं यहाँ पर अपने जैसे संत्र मतलब क्या है किसी नरमादा दुनु भाग लेते हैं लेंगे जनु देड Ho戲 है इसे में नर्प युगमे के रूप में तमादा युगमे के रूप में